नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। Study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
तो समीक्षा अधिकारी के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए डे वाइज सीरीज हमारी चल रही थी और ये डे 33 का मॉड्यूल है जिसे कि आप देख रहे हैं। आइए शुरू करते हैं। आज भारत के भूगोल से स्टार्ट करते हैं। पिछले वाले में हमने पर्यावरण को देखा था, तो ऐसे ही विभिन्न विषयों से हमारा पाला पड़ता रहेगा। देखिए, भारत की प्रमुख झीलों को यहाँ आप देखने वाले हैं। भारत के भूगोल से संबंधित आधारभूत तथ्यों को हमने पिछले लेक्चर में कवर किया है। पिछले लेक्चर मतलब पीछे के जो 33 लेक्चर है, तो उनमें आपको थोड़े-थोड़े तथ्य मिलते रहते हैं। अब यहाँ पर आप देखने वाले हैं भारत की प्रमुख झीलों को, जिसमें से कि चिल्का झील आपको सबसे पहले दिखाई दे रही है। चिल्का झील ओडिशा राज्य में है और ये भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी, बृहत्तम का मतलब सबसे बड़ी लैगून झील है और यहाँ पे झींगा मछली का उत्पादन होता है। पुलिकट झील, अब झील कहाँ पे स्थित है और खारे पानी की है कि मीठे पानी की है, साथ में उसकी कुछ विशेषता है, तो ये तीनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। पुलिकट झील जो है ये आंध्र और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है और ये भी खारे पानी की लैगून झील है। इसका निर्माण समुद्र के बालू भित्ति से अलग होने से, मतलब समुद्र का पानी जो है वो बालू भित्ति की वजह से थोड़ा सा जो पृथ्वी का हिस्सा है वहाँ पर रुक गया है, तो इस हिसाब से इस झील का निर्माण हुआ है, मतलब वो वापस समुद्र में जा नहीं पाया है। बेम्बा नद को आप देख रहे हैं, ये केरल, केरल का जो समुद्री तट है वहाँ पे स्थित खारे पानी की लैगून झील है और इसी झील में वेलिंगटन द्वीप भी स्थित है जहाँ पे राष्ट्रीय नौकायन प्रतियोगिता होती है। भारत का सबसे छोटा जो नेशनल हाईवे है, नेशनल हाईवे नंबर 47A, वो वेलिंगटन द्वीप से ही होकर गुजरता है। तो इस तरह की खास बातें आपने वेम्बा नद के बारे में देखी। नद का मतलब होता है एक पानी का बड़ा क्षेत्र, मतलब झील। रेणुका झील आपकी हिमाचल में है, सिरमौर जिले में स्थित है, ताजे पानी की झील है, ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे लायन सफारी और चिड़ियाघर भी है। इसके बाद सत्ताल या सत्ता झील इसको कहा जाता है। ये उत्तराखंड का जो कुमायूं रीजन है, मतलब कुमायूं प्रखंड है, वहाँ पे झीलम ताल, झीमल ताल नगर जो है उसके पास में है और बहुत सारी झीलों का ये समूह है, इसीलिए इसको सप्त झील या सप्तताल कहा जाता है। मतलब सात तो ऐसे प्रत्यक्ष दिखाई देती हैं, वैसे बहुत सारी हैं। और यहाँ पर प्रवासी पक्षी ढेर सारे आते हैं बाहर से प्रवास करने के लिए, तो ये महत्वपूर्ण स्थान है। तवावोहर झील को आप देख रहे हैं, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में पड़ती है। नर्मदा नदी पर बांध बनाकर इसको बनाया गया है, मतलब ये कृत्रिम है।
सोंगमो को देख लीजिए, सिक्किम के गंगटोक जिले में है, ताजे पानी की झील है। और भीमताल कहाँ पे है? तो ये उत्तराखंड का जो कुमायूं रीजन है वहाँ पे है, मीठे पानी की झील है और इसके केंद्र में एक छोटा सा द्वीप भी है और पर्यटन के उद्देश्य से काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है। इसके बाद चेम्बर बक्कम झील को आप देखें तो ये चिंगपट्टू जिले में पड़ती है, तमिलनाडु में। चेन्नई से करीब 40 किलोमीटर दक्षिण में इसकी लोकेशन है, यहाँ एग्जैक्टली बताया गया है। और इसी झील से अडियार नदी का उद्गम होता है। बहुत से, बहुत बार ऐसा होता है कि बड़ी झीलों से नदियाँ भी निकलती हैं। इसके बाद चोलामू झील को आप देख रहे हैं और ये चोलामू झील जो है ये सिक्किम के उत्तरी भाग में है, यानी काफ़ी ऊंचाई पे है, 1800 फीट की ऊंचाई पे स्थित है और भारत की सबसे ऊंची झील है। तीस्ता नदी यहीं से निकलती है। नेक्स्ट, वूलर लेक को तो आप जानते ही हैं, जम्मू कश्मीर की है, जो कि अभी केंद्र शासित प्रदेश है। वहाँ स्थित ये भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। ध्यान दीजिएगा, ये भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। और वूर झील झेलम नदी पर स्थित जो गोखुर झील है उसका उदाहरण है, मतलब वूलर झील की बात हो रही है, ठीक है। तो वूलर लेक जो है ये झेलम नदी पर निर्मित एक गोखुर लेक का उदाहरण है। गोखुर यानी गाय के खुर के समान आकृति। सांभर झील को तो आप देख ही रहे हैं, ये राजस्थान में है, जयपुर से करीब 60 किलोमीटर दूर, जो भारत का अंतर्स्थलीय बृहत्तम खारे पानी का भंडार है उसके तौर पे इसे देखा जाता है। ये अंतर्स्थलीय झील जो है खारे पानी की उसमें सबसे बड़ी। भारत के करीब 60% नमक की आपूर्ति यहीं से होती है। लोकटक झील को आप देखें, ये उत्तर पूर्वी राज्य जो मणिपुर है वहाँ पे एक मीठे पानी की झील है और इस पर तैरती हुई घास की परतें पाई जाती हैं जिसको कि फुंडी कहा जाता है और उस पर संघाई नाम का हिरन आवास अपना बनाए हुए है, तो उसको डांसिंग डियर कहते हैं क्योंकि जब वो इस गुजगुजी आर्द्र भूमि पर चलता है तो ऐसा लगता है कि वो उछल कूद रहा है, यानी लगातार डांस कर रहा है। तो विश्व, ये जो झील है ये विश्व में तैरती हुई द्वीपीय झील के रूप में भी प्रसिद्ध है। और यहीं पर किम्बुल लमजाओ नेशनल पार्क है जो कि दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है। कोलेरू लेक को तो आप देख ही रहे हैं, ये आंध्र प्रदेश में है। कृष्णा गोदावरी का जो डेल्टा है, दो नदियां आपस में मिलकर डेल्टा बना रही हैं, तो उसके बीच में ये ताजे पानी की झील है। लोनार झील ये महाराष्ट्र में है, बुल्ढाना जिले में पड़ती है और ज्वालामुखी या उल्का पिंड के गिरने से इसका निर्माण हुआ है। मतलब उल्का पिंड गिरने से वहाँ गड्ढा बन गया और झील बन गई, ऐसा माना जाता है। या फिर ये भी संभावना हो सकती है कि ज्वालामुखी उद्गार की वजह से वहाँ ऐसी संरचना का निर्माण हुआ। नेक्स्ट, इसके बाद षष्ठम कोट्टा है, तो षष्ठम कोट्टा जो है ये कोल्लम जिले में पड़ती है केरल में और ये ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है। इसके बाद सूरज ताल को आप देखें, ये बड़ा लाचा दर्रा यहाँ देखें आप, हिमाचल प्रदेश में बड़ा लाचा दर्रे के पास में स्थित ताजे पानी की झील। अष्टमुदी को देख लीजिए, ये भी कोल्लम में पड़ती है। लैगून या कयाल झील इसको कहा जाता है, इसकी आठ शाखाएं हैं और रामसर समझौते के द्वारा इसे अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि भी घोषित किया गया है। डल झील आपकी हिमानी निर्मित श्रीनगर मतलब जम्मू कश्मीर में ताजे पानी की झील है और ये झील आठ किलोमीटर लंबी और तीन किलोमीटर चौड़ी है। इसका विस्तार आप देखें, कई स्थान पे दलदल है और वहाँ पे जब दलदल है तो कम गहरी है लेकिन खतरनाक है। ढेबर लेक ये राजस्थान में पड़ती है, उदयपुर में मीठे पानी की झील है और भारत की दूसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, मतलब बनवाया गया है इसको। और बनवाया किसने था? उदयपुर के राजा राणा जय सिंह के द्वारा इसको सत्रहवीं शताब्दी में बनवाया गया था।
इसके बाद नंबर आता है रूपकुंड का। और रूपकुंड जो है ये उत्तराखंड के मध्य हिमाचल में स्थित, मतलब जो हिमालय का मध्यवर्ती भाग है, वहाँ पे ताजे पानी की प्राकृतिक झील है। पंचभद्रा जो है ये राजस्थान में पड़ती है, बाड़मेर में, और पानी की कमी की वजह से ये असल में खारे पानी की झील है। पहली चीज़ तो मीठे पानी की नहीं है, ये खारे पानी की झील है। स्थान कौन सा है? बाड़मेर जिला है। वर्षा की कमी के कारण इस झील से नमक निकालने के काम में बाधा होती है और अभी प्रदूषण ज़्यादा हो गया है तो उसकी वजह से इसका क्षेत्रफल भी कम होता जा रहा है, क्योंकि जो अवसाद है, तलछट गाद है, वो इसे पाटते जा रहे हैं। उपवन झील महाराष्ट्र के ठाणे में है और ब्लू बर्ड झील जो है ये हरियाणा में है। तो इस तरह से महत्वपूर्ण झीलों को आपने देखा। अब कुछ जलप्रपातों को देख लीजिए और कुछ गर्म पानी के भी सोते होते हैं, उनको भी देख लेते हैं। तो भारत के ज़्यादातर जो जलप्रपात हैं वो दक्षिण भारत में पाए जाते हैं, उत्तर भारत में कम है, दक्षिण भारत में ज़्यादा है। चौड़ाई के लिहाज से भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोग है और ये कर्नाटक में शरावती नदी पर बना हुआ है। भारत में आयतन के लिहाज से सबसे बड़ा जलप्रपात कावेरी नदी पर शिव समुद्रम है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा किस लिहाज से पूछा जा रहा है, प्रश्न को ध्यान से पढ़ना इसीलिए आवश्यक होता है। और ये जलप्रपात कर्नाटक राज्य में स्थित है। चित्रकूट जलप्रपात छत्तीसगढ़ राज्य के बस्तर जिले में है। जगदलपुर के पास ये इंद्रावती नदी पर अवस्थित है और इसकी ऊंचाई करीब 29 मीटर है। इसे भारत का नियाग्रा भी कहा जाता है। नियाग्रा वाटरफॉल को आपने देखा है ना, मतलब कम से कम चित्रों में देखा होगा या वीडियो में देखा होगा, तो इसे भारत का नियाग्रा कहा जाता है। कर्नाटक राज्य में स्थित कुंचिकल प्रपात की ऊंचाई कम से आ, मतलब नीचे से लेकर जो ऊंचाई का पूरा मानदंड है उसके लिहाज से देखा जाए तो ये भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित है, मतलब सबसे ज़्यादा ऊंचाई से इसका उद्गम होता है और पानी नीचे गिरता है। अनेक आधिकारिक स्रोतों के आधार पर भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है वो कुंचिकल है, ऐसा माना जाता है। ये आधिकारिक स्रोत कहते हैं तो आपको मानना चाहिए। और यहाँ आपने देखा, इसके बाद जल से भरे हुए प्राकृतिक गर्त जो है उनको झील कहते हैं। ये तो झील की परिभाषा है। छोटा रहेगा तो खड्ड कहेंगे, नहीं तो फिर बड़ा रहेगा तो झील कहेंगे। यहाँ आपने देखा, बढ़ती आबादी और जल के अभाव में झील जो है वो लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जल स्रोत का अपना दारोमदार निभा रही है। इसकी भूमिका तो जल स्रोत की ही है, लेकिन लोग इसे भी प्रदूषित करते हैं क्योंकि इसमें प्रवाह नहीं होता है। झीलों में ज़्यादातर प्रवाह नहीं होता है। कुछ झीलें जो हैं वो नदियों से जुड़ी रहती हैं, लेकिन फिर भी उनका जो मार्ग है वो अवरुद्ध होता है, पानी स्थिर रहता है, तो प्रदूषण इन्हें आसानी से प्रभावित करता है। लोध जलप्रपात ये झारखंड का जो लातेहार जिला है वहाँ पे बूढ़ा गंगा, मतलब ये कोयल नदी की सहायक है, तो उस पर स्थित है और इसे बूढ़ा घाघ जलप्रपात भी कहा जाता है। ये झारखंड का प्रमुख वाटरफॉल। इसके बाद ब्रजेश्वरी गर्म झरना ये महाराष्ट्र में है। नारायणी हॉट स्प्रिंग ये ओडिशा का जो गंजाम जिला है वहाँ पे है। चचाई गर्म पानी का झरना ये रीवा के पठार में पड़ता है मध्य प्रदेश में, और बीहड़ नदी पर यह स्थित है जो कि टोन्स की सहयोगी। अब थोड़ी चर्चा भारत के मानसून पर कर लेते हैं। तो मौसम और वायुमंडल इन दोनों को हमें मिलाकर देखना चाहिए, क्योंकि वायुमंडल जो है ये मौसम की गतिविधियों को अपने अंदर समेटे हुए है। आप जानते हैं कि वायुमंडल की विभिन्न परतें हैं, तो जो सबसे नीचे वाली परत है वहाँ पे मौसम संबंधी गतिविधियाँ प्रबल मात्रा में होती हैं, मतलब अधिकतर जो मौसम की गतिविधियाँ हैं वो तो वहीं पर हो जाती हैं। समताप मंडल शांत रहता है।
तो मौसम जो है ये वायुमंडल की क्षणिक अवस्था है और जलवायु का तात्पर्य लंबे समय की मौसमी दशाओं से होता है। जलवायु जो है वो इतनी सरलता से परिवर्तित नहीं होती है, मौसम जो है वो थोड़ी अवधि के बाद बदलता रहता है। मतलब मौसम को आप कह सकते हैं कि जल्दी जल्दी बदलता है, मतलब एक दिन में ही बदल सकता है। अभी सुबह धूप निकली है, शाम को बादल घिरे, बरसात होने लगी तो मौसम बदल गया, हवा चलने लगे, मौसम सुहाना हो गया, गर्मी आ जाए मौसम एकदम उमस भरा है। तो स्थिर नहीं होता, इसमें स्थिरता नहीं होती। और जलवायु जो है इसे बदलने में बहुत ज़्यादा समय लगता है। लेकिन अभी तो ये भी अपवाद हो गया है कि हम ये मान रहे थे कि 50 से लेकर 100 साल में ये बदलती है धीरे धीरे करके, अभी ये रैपिडली चेंज हो रही है। तो वही जो ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज का हमें डर सता रहा है वो सामने आ गया है। मानसून से अभिप्राय एक ऐसी जलवायु से है जिसमें ऋतु के अनुसार पवनों की दिशा में उत्क्रमण हो जाता है और भारत की जलवायु उष्ण मानसूनी है। कैसी मानसूनी है? उष्ण मानसूनी है, जो कि दक्षिणी और दक्षिण पूर्वी एशिया में पाई जाती है। भारत में कुल वर्षा का लगभग बानवे फीसदी, यहाँ आप देख रहे हैं बानवे फीसदी दक्षिण पश्चिमी मानसून से प्राप्त होता है और भारत में इसकी सक्रियता जून से लेकर सितंबर तक रहती है। दक्षिण पश्चिमी मानसून का प्रारंभ भारत के केरल राज्य से शुरू होता है और भारतीय कृषि का अधिकांश भाग अभी भी वर्षा पर निर्भर है। भारतीय कृषि क्या है? ये मौसम आधारित है, वर्षा आधारित है अभी भी। अतः मानसून का समय जो है ये कृषि के लिए स्वर्णिम काल होता है, स्वर्ण युग कहा जा सकता है। और भारत एक उपोष्ण मानसूनी जलवायु वाला देश है। ये पूछा जाता है कि भारत कैसी जलवायु वाला देश है, नीचे कुछ चार विकल्प आपको मिलेंगे। अब भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कुछ कारकों को देख लीजिए। वैसे तो जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कमोबेश पूरी दुनिया में एक जैसे होते हैं, लेकिन यहाँ हम भारत के ही संदर्भ में बात करते हैं तो स्थिति और उच्चावच ये दोनों प्रभावित करता है। ऊंचाई बढ़ने पर तापमान में आमतौर पर सामान्य स्थितियों में गिरावट आती है और इसीलिए आप देखते हैं कि बहुत ज़्यादा ऊंची जगह है तो वहाँ पे बर्फ आच्छादित रहती है, जैसे हिमालय है, और जैसे जैसे हम नीचे की ओर उतरते हैं तो तापमान सामान्य होता जाता है। तो स्थिति और उच्चावच संबंधी कारक। इसके अलावा वायु दाब और पवन संबंधी कारक। अब वायु का दबाव कैसा है? अधिक दबाव का क्षेत्र बना है तो मौसम वहाँ पे क्या होगा? स्थिर और शांत होगा। कम दबाव का क्षेत्र है तो वहाँ मौसम अस्थिर हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे लो प्रेशर एरिया बना है तो बाहर से हवा वहाँ प्रवेश करेगी और मौसम में गड़बड़ी पैदा होगी। तो कुल मिलाकर जलवायु को नियंत्रित करने वाले भारत में दिखने वाले दो ही कारक हैं। भारत एक उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु वाला देश है और भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों मतलब तेईस अंश तीस मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर तेईस अंश तीस मिनट दक्षिणी अक्षांश इनके बीच में अवस्थित नहीं है, ठीक है, बल्कि इसकी मुख्य भूमि का विस्तार जो है वो आठ अंश चार मिनट से लेकर सैंतीस अंश छः मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच में। जो बीच की पेटी है उसमें ये नहीं पाया जाता है, बल्कि इसका विस्तार आप देखें। और ग्रीष्म जल ये असल में अवस्थित नहीं है, ये इसलिए बताया गया है ताकि आप समझें कि इसकी दशा कहाँ पे है।
ग्रीष्म ऋतु में भारत में उच्च तापमान के कारण जो उत्तर भारत है, मतलब उत्तर प्रदेश वाला स्थिति है या फिर उत्तर भारत आप पूरा कह लीजिए, वहाँ पे निम्न दाब की स्थिति बनती है। समुद्र से वैसे भी जितनी दूरी बनती जाएगी, समुद्र के तटवर्ती जो इलाके हैं वहाँ मौसम सम रहता है, जलवायु सम रहती है। लेकिन जैसे जैसे हम समुद्र से दूर हटते जाते हैं और जो ज़्यादा दूरी वाले इलाके होते हैं वहाँ मौसम में विषमता पाई जाती है और एक्सट्रीम कंडीशन पाई जाती है। मतलब गर्मी पड़ेगी तो खूब पड़ेगी, ठंडी पड़ेगी तो खूब पड़ेगी। तो जब ग्रीष्म ऋतु का समय होता है तो जो मैदानी इलाके हैं वहाँ निम्न दाब की स्थिति बनती है और इस वजह से दक्षिण पश्चिमी मानसूनी हवाएं भारत में प्रवेश करती हैं। क्योंकि जिस समय स्थल पर निम्न दाब का क्षेत्र बन रहा है उस समय जो महासागर है वहाँ पे उच्च दाब का क्षेत्र बनेगा, ठीक है, जो जलीय एरिया है। और जब उच्च दाब का क्षेत्र बनेगा तो निम्न दाब की ओर उच्च दाब की ओर से पवन का प्रवाह होगा और जब पवन वहाँ की ओर प्रवाहित होगी तो वो अपने साथ आर्द्रता ले आएगी और वर्षा करेगी। तो ये काम होता है। अगर आप हमारे पेड कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये नंबर दिए हैं, आप संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पूरी अध्ययन सामग्री दी जाएगी, स्टडी मटेरियल, और साथ में बहुत सारे क्विज़ के क्वेश्चन सॉल्व करने का भी अवसर मिलेगा अगर आप क्विज़ वाले ग्रुप से अटैच होते हैं तो। तो अगर जुड़ना चाहें तो इन नंबरों पे आप जानकारी ले सकते हैं। अच्छा, इसके बाद देखें, लेह भारत में सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है और ये भारत का सबसे शुष्क स्थल है, सूखा है। यहाँ पे वर्षा ही नहीं होती है तो सूखापन तो रहेगा ही। और भारत को उष्णकटिबंध और उपोष्णकटिबंध में अगर बांट कर हम पढ़ते हैं तो इस आधार पे जनवरी की जो समताप रेखा है ये पूछा जाता है। देखिए यहाँ ध्यान से देखिएगा, विभाजन करें तो उस आधार पे ये मानी गई है कि जनवरी की समताप रेखा जो है वो 18 डिग्री सेल्सियस पे आती है। और भारत में राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है। बालू जितनी जल्दी जल्दी गर्म होता है उतनी जल्दी ठंडा हो जाता है। यहाँ का तापमान असामान्य रूप से दिन की अपेक्षा रात में कम होता है। और दैनिक तापांतर मरुस्थलीय जलवायु की विशेषताओं में से एक है। रात की जलवायु एकदम ठंडी हो जाएगी और दिन में एकदम से चिलचिलाती गर्मी, मतलब पैर रख दें तो भुन जाए। अक्टूबर से लेकर दिसंबर के महीने के बीच में दक्षिण भारत में उत्तर पूर्व मानसून का मौसम रहता है, जो कि मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश, रायलसीमा और आ, मतलब कुल मिलाकर तमिलनाडु वाला जो क्षेत्र है वहाँ तक सक्रिय रहता है। तमिलनाडु की मुख्य वर्षा की अवधि ही यही होती है। और इसी मानसून के समय में 26 दिसंबर 2004 को सुनामी भी आ गई थी। ये पीछे का जो कांड था सुनामी वाला, उसको आप देख रहे हैं, तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों को तबाह कर दिया था। भारतीय मानसून की अगर हम पूरी गणना करें या उसका आकलन करें तो हमें ये दिखाई देता है कि मौसमी विस्थापन यहाँ पे पाए जाते हैं और इसकी दिशा छः महीने तक, मतलब जाड़े में उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र की ओर रहती है और शेष छः महीने, मतलब गर्मी का जो मौसम है उस समय उत्तर पश्चिम से माफ़ कीजिए, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर रहती है। ठीक है, दिशा याद रखिएगा। और इन मानसूनी हवाओं की उत्पत्ति तापक्रम में भिन्नता के कारण होती है। अन्य किसी कारण से इस पर पर्याप्त मतभेद है, मतलब जो एक मुख्य कारण है उसको आप याद रखेंगे। और इसके लिए दो संकल्पनाएं आई हुई हैं, तो दो संकल्पनाओं में से पहली तो तापीय संकल्पना है, दूसरी नई वाली है।
तो तापीय संकल्पना के हिसाब से कहा गया कि मानसून की उत्पत्ति स्थल और जल के असमान संगठन और उनके गर्म और ठंडा होने के विरोधी स्वभाव के कारण होती है। अर्थात इस पर सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन होने का पर्याप्त प्रभाव पड़ता है। ठीक है, सूर्य का प्रकाश ज़्यादा मिलेगा तो स्थल जो है वो जल्दी गर्म हो जाएंगे, ज़मीन जल्दी गर्म होगी और उतनी ही जल्दी ठंडी हो जाएगी। पानी जो है वो देर से गर्म होता है और देर से ठंडा भी होता है। तो ये स्थितियाँ प्रभावित करती हैं। और नई संकल्पना क्या कह रही है? नई संकल्पना के हिसाब से मानसूनी हवाओं की उत्पत्ति वायुदाब और हवाओं की पेटी के खिसकाव की वजह से, जो I T C Z आप पढ़ते हैं ना, तो उसकी शिफ्टिंग की वजह से होता है। और फ्लोन नाम के एक स्कॉलर थे जो कि जियोग्राफी के बहुत बड़े जानकार थे, तो उन्होंने इस संकल्पना को प्रतिपादित किया था। अब थोड़ा सा फिजिक्स पढ़ लेते हैं। यहाँ पे ऑप्टिक्स का ये टॉपिक है। प्रकाश क्या होता है जान लीजिए। तो प्रकाश एक ऊर्जा है, है ना। ये ऊर्जा है जो कि हमें देखने में सहायता करता है, लेकिन खुद दिखाई नहीं देता है। जब किसी वस्तु पर डाला जाता है तो वो चीज़ हमें दिखने लगती है। वो चीज़ जिस रंग का प्रकाश परावर्तित करती है उस रंग की दिखाई देती है, लेकिन असल में प्रकाश रूपी ऊर्जा को हम देख नहीं सकते, हाँ महसूस कर सकते हैं। प्रकाश परावर्तित होकर हमारी आंखों तक पहुंचता है और इससे वो वस्तु हमें दिखाई देती है। तो प्रकाश एक तरह की ऊर्जा है जो कि विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में संचरित होती है। और ध्यान दीजिएगा कि इसका जो नेचर है वो कैसा होता है, अनुप्रस्थ होता है। ये अनुप्रस्थ तरंग की भांति व्यवहार करता है। प्रकाश अपने आप में अदृश्य होता है, लेकिन वस्तुओं को दृश्यमान बनाता है, इसकी खासियत है। हम प्रकाश को रूपांतरित माध्यम में ही देख सकते हैं। वो उस कंडीशन में देखेंगे जब प्रकाश किसी चीज़ पर पड़ेगा और वो चीज़ बाकी जितनी भी किरणें हैं उनको अवशोषित कर लेगी और एक खास तरह की प्रकाश किरण को परावर्तित करेगी, तो उस रंग की वो हमें चीज़ दिखाई देगी। हम प्रकाश को रूपांतरित माध्यम में देखते हैं, वो ठीक है। और निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि बीच में कोई बाधा नहीं होती है, और चूंकि इसका जो नेचर है वो विद्युत चुंबकीय होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है, तो इसको चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो निर्वात में ये बेखटके चलता है और तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड ये इसकी चाल होती है। मतलब आप समझ रहे हैं, तीन के आगे आप आठ जीरो लगा दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इतने मीटर वो एक सेकेंड में गति कर लेता है। तो समझ लीजिए उसकी रफ्तार कितनी तेज़ होगी। तो इतना तेज़ तो वो निर्वात में चलता है और ये सर्वाधिक चाल होती है प्रकाश की। और इसकी गणना करने वाले पहले जो वैज्ञानिक थे उनका नाम रोमर था। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है कितने देर में? आठ मिनट हम लोग मोटे तौर पे जानते हैं, लेकिन टू बी एग्जैक्ट आठ मिनट बीस सेकंड में पहुंचता है। समय कितना लगता है? आठ मिनट बीस सेकंड। प्रकाश एक सीधी रेखा में संचरित होता है और प्रकाश तरंगे निर्वात से होकर गुजर सकती हैं, लेकिन ध्वनि तरंगे ऐसा नहीं कर पाती। ध्वनि तरंगों को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है और यही वजह है कि चंद्रमा पर वायुमंडल है नहीं, ठीक, उसके कम गुरुत्व और वहाँ के पलायन वेग के आपस में विरोधाभास की वजह से तो वायुमंडल की उपस्थिति नहीं है कुल मिलाकर। तो आप बोलेंगे तो ऐसे सुनाई नहीं देगा, उसके लिए आपको विशेष यंत्रों की आवश्यकता होगी, क्योंकि ध्वनि को चलने के लिए कम से कम वायुमंडल का माध्यम चाहिए। इसके बाद आगे बढ़ते, देखिए, अगला जो टॉपिक है, टॉपिक क्या है, ये टेबल बनी हुई है, तब जाके हम प्रकाश का परावर्तन देख पाएंगे। यहाँ माध्यम दिया है, प्रकाश की चाल दी है और यहाँ से पूछा जाता है, ये क्वेश्चन बनते हैं ऐसे। निर्वात में प्रकाश की चाल तो आप देख ही चुके हैं कि तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकंड होती है, ये सबसे ज़्यादा है। बाकी जो है वो इससे कम ही रहेंगे। जैसे कि पानी में प्रकाश की चाल होती है दो दशमलव दो पाँच गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, कांच में और कम हो जाती है। माध्यम जितना सघन होगा प्रकाश उतनी ही धीमी गति से वहाँ से गुजरेगा। दो गुणे दस की घात आठ हो जाती है। और हीरे में देखिए, हीरा सबसे कठोर पदार्थ है ब्रह्मांड का अब तक सबसे ज्ञात, तो यहाँ पर हो जाती है सबसे कम और कितनी हो जाती है एक दशमलव दो चार गुणे दस की घात आठ, धीमी रफ्तार। नाइलॉन में कितनी होती है वन पॉइंट नाइन सिक्स यानी एक दशमलव नौ छः गुणे दस की घात आठ। तारपीन के तेल में हो जाती है दो दशमलव जीरो चार गुणे दस की घात आठ, ठीक है। और रॉक सॉल्ट जो है वहाँ पे हो जाएगी वन पॉइंट नाइन सिक्स यानी एक दशमलव नौ छः गुणे दस की घात आठ। तो नाइलॉन और रॉक सॉल्ट में एक बराबर दिखाई दे रही है। मतलब यह है कि निर्वात में सबसे ज़्यादा होती है। उसके बाद जो माध्यम जितना ज़्यादा विरल होगा प्रकाश उसमें उतनी तेज रफ्तार में चलेगा। तो आप जानते हैं कि द्रवों और गैसों की विरलता ज़्यादा होती है और ठोसों की सघनता ज़्यादा होती है, तो ठोसों में इसकी रफ्तार वैसे भी घट जाएगी। प्रकाश का परावर्तन देख लेते हैं। तो प्रकाश का परावर्तन होता क्या है? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश जब किसी वस्तु पर पड़ता है, प्रकाश जब किसी वस्तु पर पड़ता है तो वह अवशोषित, संचारित या परावर्तित हो सकता है। प्रकाश किरणें जब किसी वस्तु की सतह पर पड़ती हैं तो वापस उसे प्रेरित करने का प्रक्रम ये कहलाता है प्रकाश का परावर्तन। मतलब वापस उसे क्या किया जाता है? प्रेषित कर दिया जाता है, यानी वापस भेज दिया जाता है। लेकिन पूरे पूरे प्रकाश को जो वस्तु है वो लौटाती नहीं है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन किसी भी चीज़ में नहीं होता, वो आइडियल कंडीशन है। पॉलिशदार चमकीली सतहों की जो वस्तुएं होती हैं जिनकी की सतह चमकदार होती है, तो वो धुंधली सतह वाली वस्तुओं की अपेक्षा ज़्यादा प्रकाश को परावर्तित करती हैं। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि संपूर्ण प्रकाश वो वापस भेज देती हैं, कुछ न कुछ अपने अंदर अवशोषित करती हैं। चांदी जो है ये धातु, यहाँ आप देख रहे हैं रजत धातु यानी चांदी, ये प्रकाश की एक उत्तम परावर्तक है। आपतन कोण का मान सदैव परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है। आपतन कोण जितना होगा उतना ही परावर्तन कोण होगा। आपतित किरण, अभिलंब और परावर्तित किरण तीनों एक ही तल में स्थित होते हैं। ये वाला आपने देखा है ना, यहाँ से प्रवेश करता है, यहाँ जाता है, फिर झुक जाता है, तो इस तरीके से। अभी उसको भी हम देखेंगे चित्र में। अभी ये समझ लेते हैं कि दर्पण क्या होता है। तो दर्पण यानी मिरर एक चमकदार पृष्ठ होता है जो स्वयं पर आपतित प्रकाश का मैक्सिमम हिस्सा, आप देखिए ये भी जो है ये संपूर्ण नहीं परावर्तित करता है, अधिकांश परावर्तित कर देता है और इसको हम कहते हैं दर्पण। दर्पण मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। एक तो समतल दर्पण होता है, प्लेन मिरर, वे दर्पण जिनका कि परावर्तक पृष्ठ समतल होता है, और समतल दर्पण एक तरफ रजत धातु की चमकीली तह वाली कांच की चपटी पतली और चिकनी शीट होती है। और हमारे श्रृंगार में जैसे अब यहाँ एग्जाम्पल दिया हुआ है कि जो ड्रेसिंग टेबल है वहाँ पे जो दर्पण होता है जिसमें कि हम चेहरा देखते हैं वो असल में एक समतल दर्पण होता है। समतल दर्पण द्वारा बना जो हमारे चेहरे का प्रतिबिंब है वो पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। ध्यान दीजिएगा कि उसको हम पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं, वो केवल दर्पण में ही दिखाई देता है। इसलिए समतल दर्पण में हमारे चेहरे का जो प्रतिबिंब है वो आभासी कहलाता है, उसे हम पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं, तो वो क्या है, इमेजिनरी।
आभासी प्रतिबिंब या काल्पनिक या अवास्तविक उसको कहा जाता है। कुल मिलाकर स्पष्ट ये बात है कि समतल दर्पण द्वारा बने हुए प्रतिबिंब की जो प्रकृति है वो आभासी होती है और आभासी प्रतिबिंब जो है वो हमेशा सीधे होते हैं। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब जो है वो आकार में वस्तु के आकार के बराबर होता है, न कम न छोट, कम न बड़ा, ठीक। और समतल दर्पण से बना वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है। ध्यान दीजिएगा, उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी रहती है। दूसरे शब्दों में प्रतिबिंब और वस्तु समतल दर्पण से बराबर दूरी पर होते हैं, परंतु वे समतल दर्पण की विपरीत सतहों पर होते हैं। ये उनकी स्थिति होती है। प्रश्न यहाँ से बनते हैं, स्टेटमेंट देके आपसे पूछा जाएगा। समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब में पार्श्व उत्क्रमण होता है, जबकि दर्पण के सामने खड़ा व्यक्ति यदि अपना बायां हाथ उठाता है तो प्रतिबिंब में उसका दायां उठता हुआ दिखेगा, मतलब उल्टा, मिरर इमेज। दूसरा नंबर आता है गोलीय दर्पण का, और ये जो स्फेरिकल मिरर होते हैं, स्फेरिकल मिरर इस प्रकार के होते हैं कि ये कांच के खोखले गोले के कटे हुए हिस्से होते हैं और इनके एक पृष्ठ पर पारा या रेड ऑक्साइड को लेप दिया जाता है, मतलब उसका लेप चढ़ा दिया जाता है, और दूसरा पृष्ठ जो है वो परावर्तक हो जाता है। तो ये उत्तल और अवतल हो सकता है, चूँकि गोलीय स्थिति है तो वो अंदर की ओर धंसा या ऊपर की ओर उभरा हो सकता है। तो अगर अंदर की ओर धंसा है तो वो कॉन्केव हो जाएगा, यानी अवतल हो जाएगा, ऊपर की ओर उभरा हुआ है तो उत्तल हो जाएगा। अब देखिए, जिस गोलीय दर्पण की परावर्तक सतह धंसी रहती है उसको अवतल कहते हैं, इसे अभिसारी भी कहा जाता है। दांत का जो डॉक्टर होता है या दांत की परीक्षा लेने वाले जो मेडिकल स्टाफ होते हैं, तो वो जो दर्पण इस्तेमाल करते हैं दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए, वो असल में क्या होता है, अवतल दर्पण होता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल होता है गाड़ी की हेडलाइट में, सोलर कुकर में भी प्रयोग किया जाता है अवतल दर्पण। और प्रकाश की तेज किरण पुंजों को पाने के लिए टॉर्चों, वाहन की हेडलाइटों, सर्च लाइटों, इन सब में परावर्तकों इत्यादि में ये इस्तेमाल होता है। इसके अलावा जो नाई की दुकान पे शीशे होते हैं वो भी असल में अवतल दर्पण ही होते हैं। टेलीस्कोप में भी अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है, वास्तविक और आभासी छवि इससे प्राप्त हो जाती है। तो ये सारी जानकारियां हमने देखी। इसके बाद नंबर आता है उत्तल दर्पण का, और नीचे चित्र बना हुआ है जिसे आप देख रहे हैं। तो कॉन्वेक्स मिरर, इसमें जो परावर्तक सतह है वो उभरी हुई होती है और इसे अपसारी कहा जाता है। उत्तल दर्पण के उपयोग पीछे से आ रहे यातायात को देखने के लिए जो पश्च दृष्टि दर्पण होते हैं, जो कि गाड़ियों के साइड में लगे रहते हैं, ड्राइवर वहां देख के पता लगा लेता है कि पीछे कौन सा ट्रक धक्का मारने वाला है, ठीक है, तो पश्च दृष्टि दर्पण के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। और सोडियम परावर्तक लैंप जो है उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ दोनों ही बने हुए हैं, अवतल भी और उत्तल भी, इसको आप देख लीजिए। देखिए ये वाला अवतल है, परावर्तक तल इसका धंसा हुआ है और इधर से इस पर पॉलिश किया हुआ है। ये वाला उत्तल है, इसमें क्या है, अंदर की ओर पॉलिश किया गया है, कलई लगाई गई है, और ऊपर वाला जो तल है वो कैसा है, उभरा हुआ है। तो यही इनकी संरचना का फर्क है। कुछ और बातें हैं, जैसे कि स्पष्ट है कि भिन्न भिन्न माध्यमों में प्रकाश की चाल भिन्न भिन्न होती है और प्रकाश की चाल सबसे अधिक निर्वात में होती है, ठीक है। तो निर्वात वाली हमने देखी सबसे ज़्यादा थी, बाकी सब में घट गई थी। जिस माध्यम का अपवर्तनांक जितना ज़्यादा होगा प्रकाश की चाल उसमें उतनी ही कम होगी। इसका मतलब क्या है कि हीरे का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है। माध्यम के अपवर्तनांक को यहाँ पे ग्रीक अल्फाबेट का नाम दिया गया म्यू, इसको कहते हैं म्यू।
तो म्यू से इसको व्यक्त किया जाता है। तो म्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? अब यहाँ पे सीधा नहीं लिख के यू बराबर सी बटे म्यू लिखा गया है, तो म्यू बराबर क्या हो जाएगा? सी बटे यू हो जाएगा। तो स्पष्ट ये है कि निर्वात में प्रकाश के वेग और माध्यम में प्रकाश के वेग का जो अनुपात है उससे हम प्राप्त करते हैं माध्यम का अपवर्तनांक। और पानी का अपवर्तनांक कितना होता है? तो पानी का अपवर्तनांक होता है एक दशमलव तीन तीन, कांच का होता है एक दशमलव पाँच जीरो, और अपवर्तनांक को सामान्यतः ग्रीक अक्षर म्यू से, वही जो आपको बताया, म्यू से व्यक्त किया जाता है। ग्रीक अल्फ़ाबेट को हम लोग फिजिक्स में और इनफैक्ट साइंस में बहुत बड़े पैमाने पर इस्तेमाल करते हैं, जैसे alpha, beta, gamma, delta, sigma. Sigma एक ऐसे बनता है, ये वाला आपने देखा, डेल्टा ऐसे बनता है, ये वाला। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं, वैसे ही म्यू भी है। अब आगे चलते हैं। देखिए, चूंकि प्रकाश का वेग निर्वात में अधिकतम होता है, अतः किसी माध्यम का निर्वात के सापेक्ष जो अपवर्तनांक है वो हमेशा एक से ज़्यादा होगा, ये कंडीशन है। और माध्यम जितना ज़्यादा सघन होगा, प्रकाश उतनी ही धीमी रफ्तार में वहाँ पे चलेगा। भारतीय अर्थव्यवस्था में आज हम देखने वाले हैं थोड़ा सा जीएसटी को, और वस्तु और सेवा कर यानी जीएसटी, ये 2017, 1 जुलाई 2017 से निर्माता या सेवा प्रदाता से लेकर उपभोक्ता तक वस्तुओं और सेवाओं की आपूर्ति पर लागू हो गया। और ये एकल व्यापक अप्रत्यक्ष कर है। ये कैसा है? इनडायरेक्ट टैक्स है, टैक्स है जो कि एकल है, इसमें बहुत सारे टैक्सों को मर्ज कर दिया गया। गंतव्य आधारित उपभोग कर है जिस पर कि पूर्ति श्रृंखला में आगत जमा की सुविधा प्राप्त है और एक ही प्रकार की वस्तु या सेवाओं पर एक दर से लगने वाला ये पूरे भारत में व्याप्त कर है, मतलब कर पद्धति है, ये कहना ज़्यादा सही रहेगा। और बहुत बड़ी संख्या में केंद्रीय और राज्य स्तरीय करों उपकरों को इसने अपने में मर्ज कर लिया है, तो बहुत सारे कर वसूलने से छुटकारा मिल गया है। हम इकट्ठे क्या करते हैं, जीएसटी ही वसूल लेते हैं। और बहुत सारे करों को इसने प्रतिस्थापित कर दिया है। जीएसटी में कौन-कौन से करों को शामिल किया गया है वो आपको अनिवार्य रूप से मालूम होना चाहिए। तो केंद्रीय कर कौन से शामिल हुए? एक तो केंद्रीय उत्पाद शुल्क को इसमें घुसा दिया गया, उसके अलावा अतिरिक्त उत्पाद शुल्क जो है उसको डाल दिया गया, सेवा कर को डाल दिया गया, अतिरिक्त सीमा शुल्क को डाल दिया गया, विशेष अतिरिक्त सीमा शुल्क को इसमें शामिल कर लिया गया और अधिभार और उपकर को भी इसमें मिला दिया गया। राज्य कर कौन-कौन से हैं? तो राज्य मूल्य संवर्धन कर यानी जो वैट होता है, वैल्यू एडेड टैक्स, बिक्री कर, वो सब इसमें मर्ज कर दिए गए। मनोरंजन कर ये भी इसमें डाल दिया गया, मतलब स्थानीय निकायों द्वारा जो लागू है उसको छोड़कर। इसके अलावा केंद्रीय बिक्री कर को इसमें डाल दिया गया जो कि केंद्र और राज्यों द्वारा संग्रहित होता था। चुंगी और प्रवेश कर, क्रय कर, विलासिता कर और लॉटरी सट्टा जुए पर जो कर लगता था वो सब। अब इसके बाद राष्ट्रीय राजधानी के जो संघटक क्षेत्र हैं उनको देख लीजिए। तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र अंतर्राज्यीय क्षेत्रीय योजना और विकास का एक अद्वितीय उदाहरण है, ये तो आप जानते ही हैं। कुल मिलाकर इसका जो पूरा क्षेत्र है वो कितना है, पचपन हज़ार तिरासी वर्ग किलोमीटर। और एनसीआर के उप क्षेत्र वार ब्यौरे को अगर देखा जाए तो इसमें टेबल बनी है, आप बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
इसमें उप क्षेत्रों के नाम दिए हैं, जिलों के नाम दिए हैं और क्षेत्रफल दे रखा है। तो हरियाणा के कौन कौन से जिले हैं? फरीदाबाद है, गुड़गांव है, मेवात है, रोहतक है, सोनीपत है, रेवाड़ी है, झज्जर, पानीपत, पलवल, भिवानी, चक, चरखी दादरी इसमें इंक्लूड है, ध्यान दीजिएगा। महेंद्रगढ़, जींद और करनाल, कुल मिलाकर तेरह जिले। क्षेत्रफल कितना? पच्चीस हज़ार तीन सौ सत्ताईस। जिला जींद और करनाल अलग अलग जिले हो गए हैं तो ये forty nine point nine seven percent होता है। उत्तर प्रदेश के कौन कौन से हैं? मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, अपने यूपी का पूछा जा सकता है। बाकी गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, शामली और मुजफ्फरनगर, यानी कुल मिलाकर आठ, चौदह हज़ार आठ सौ छब्बीस, twenty six point nine one percent. Rajasthan के दो जिले हैं, अलवर और भरतपुर। तो उन्नीस सौ पचासी सहभागी राज्यों यानी हरियाणा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश की सहमति से संघ की संसद के द्वारा जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र योजना बोर्ड है, मतलब N C R P B है, उस अधिनियम को अधिनियमित किया गया और एन सी आर योजना बोर्ड, एन सी आर योजना बोर्ड को गठित किया गया। तो नवीनतम जिला शामली 2017 में इस संगठक क्षेत्र में जुड़ गया है। अब एनसीआर में दिल्ली को छोड़कर कुल तीन राज्य, एक केंद्र शासित प्रदेश और तेईस जिले शामिल हो गए, दिल्ली को बाहर करके। तो इस तरीके से हमने इसे देखा।